Good morning everyone. So today we will discuss about the what is Gujral doctrine. Gujral doctrine क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपको मेंस में भी पूछा जा सकता है या सिंपली एमसीक्यू भी आपसे पूछा जा सकता है ऑल इंडिया कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में जितने भी एग्जाम होते हैं कि गुजराल डॉक्ट्रिन किस चीज़ से रिलेटेड है। तो इसका आंसर होगा नेबरिंग कंट्रीज, जैसे कि भारत की जो नेबरिंग कंट्रीज है भूटान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है और भारत, इनके बीच के संबंधों से रिलेटेड है गुजराल डॉक्ट्रिन। हालांकि इसके चांसेस ज़्यादा हैं कि ये मेंस एग्जामिनेशन में आपको ज़्यादा पूछा जाएगा। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर गुजराल डॉक्ट्रिन है क्या। देखिए, इंद्र कुमार गुजराल जो थे वो हमारे ट्वेल्थ प्राइम मिनिस्टर थे भारत के, जिनका ऑफिस रहा था अप्रैल 1997 से लेकर मई 1998 तक। During his tenure as the Union Minister of External Affairs from 1996 to 1997, he articulated what come to be known as the Gujral Doctrine. यानी कि गुजराल डॉक्ट्रिन जो है वो इनकी ही देन है, जिसमें कुछ प्रिंसिपल्स सेट किए गए थे कि भारत के रिलेशनशिप कैसे होने चाहिए उसकी नेबरिंग कंट्रीज के साथ, जैसे कि भूटान के साथ, पाकिस्तान के साथ, बांग्लादेश के साथ, श्रीलंका के साथ, मालदीव के साथ हमारे भारत के रिलेशंस कैसे होने चाहिए। अगर ख़राब हैं तो उसे ठीक किया जाए, अगर ठीक हैं तो उन संबंधों को और भी मजबूत किया जाए। तो इस तरह की कुछ गुजराल डॉक्ट्रिन कहती है। तो हम फाइव फंडामेंटल प्रिंसिपल्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहला हमारे पास आता है unilateral assistance. India being surrounded by the neighbouring countries like Nepal, Bangladesh, Bhutan, Maldives, Sri Lanka declared its willingness to provide assistance without expecting reciprocity. Bharat कहता है कि हमारी जितनी भी नेबरिंग कंट्रीज है, नेपाल है, बांग्लादेश है, हम उनकी मदद करेंगे, उन्हें जो भी असिस्टेंस चाहिए वो हम उनको देंगे, बदले में हम कोई उम्मीद नहीं रखते हैं कि नेबरिंग कंट्रीज जो है वो हमारी भी कोई मदद करे या हमारी भी कोई हेल्प करे। So this approach was guided by goodwill and trust. उसके बाद जो हमारा दूसरा प्रिंसिपल आता है वो है non tolerance of territorial use of harm. South Asian nations जितने भी हैं वो कमिटेड हैं कि हम एक दूसरे की टेरिटरी जो है उसे हार्म नहीं करेंगे, नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। हर एक देश का जो है उसका खुद का सेल्फ इंटरेस्ट होता है, उस चीज़ को ध्यान में रखा जाएगा। तो ये जो प्रिंसिपल है ये बात करता है कि हर एक देश की खुद के लिए म्यूचुअल रेस्पेक्ट होनी चाहिए, कोऑपरेशन होना चाहिए नेबरिंग नेशंस के बीच में, यानी कि भारत और बांग्लादेश का संबंध अच्छा होना चाहिए, बांग्लादेश और नेपाल का संबंध अच्छा होना चाहिए, नेपाल और श्रीलंका का संबंध अच्छा होना चाहिए। तो इस तरह से बात करते हैं हम सेकंड प्रिंसिपल्स में non tolerance of territorial use of harm. तीसरा प्रिंसिपल हमारे पास आता है non interference in internal affair. अब भूटान में कुछ चल रहा हो, नेपाल में कुछ चल रहा हो, श्रीलंका में कुछ चल रहा हो, बांग्लादेश में कुछ चल रहा हो, आप असिस्ट कर सकते हैं, लेकिन आप इंटरफेयर नहीं कर सकते हैं, उनके पॉलिटिकल मामलों में भी आप इंटरफेयर नहीं कर सकते हैं। ये बात की गई है गुजराल डॉक्ट्रिन में। So the doctrine emphasized non interference in the internal affairs of neighbouring countries, respecting their sovereignty and self governance. जैसे भारत को प्यारी है ना अपनी आज़ादी की, भारत के मामले में कोई इंटरफेयर ना करे, उसी तरह से गुजराल डॉक्ट्रिन कहता है कि हमें दूसरे जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज हैं उनकी भी सॉवरेनिटी का हमें ध्यान रखना है, वो भी सेल्फ गवर्नेंस करते हैं, इसलिए हमें कोई भी इंटरफेयर नहीं करना है।
उसके बाद हमारा प्रिंसिपल आता है resolution of disputes through the peaceful negotiation. देखिए, अगर नेबरिंग कंट्री है तो जाहिर सी बात है बहुत सारे डिस्प्यूट हमारे नेबरिंग कंट्रीज के साथ होंगे। पाकिस्तान के साथ भी हैं, चाइना के साथ भी है, बांग्लादेश के साथ भी है, भूटान के साथ भी है, नेपाल के साथ भी है, मालदीव के साथ भी है। नेबरिंग कंट्रीज का यही नुकसान है कि आपको डिस्प्यूट बहुत देखने को मिलेंगे। तो ये जो डॉक्ट्रिन है ये बात करता है कि धीरे धीरे बातचीत से बायलेटरल नेगोशिएशन करके हमें डिप्लोमेटिक सॉल्यूशंस निकाल के इन डिस्प्यूट को सॉल्व करना है और संबंधों को गहरा करना है। So the Gujral doctrine aimed to position India as a key player in Southeast Asia and stressed the importance of adopting a non-dominant approach toward the smaller neighboring countries. हमें कोई डोमिनेंट अप्रोच नहीं अपनानी है नेबरिंग कंट्रीज के लिए कि देखो ये तो छोटा देश है नेपाल, बांग्लादेश एक छोटा देश है तो इनको दबाने की कोशिश करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए जैसे चाइना करता है, बल्कि हमारी पॉलिसी ये होनी चाहिए कि हमें एक की प्लेयर बनना है और जो पोजीशंस हैं जो नेबरिंग कंट्रीज़ की उन्हें हमें असिस्ट करना है। तो अभी हमने गुजराल डॉक्ट्रिन की बात कर ली। अब हम ये भी बात करते हैं कि अभी तक गुजराल डॉक्ट्रिन ने क्या-क्या अचीव कर लिया। तो देखिए, जो वाटर शेयरिंग ट्रीटी एग्रीमेंट था हमारा बांग्लादेश के साथ, लंबे समय से सालों से वो लटका हुआ था, वो सॉल्व हो गया। दूसरा, India obtained a approval from Bhutan for a canal project. Canal project के लिए हमें भूटान से अप्रूवल मिल गया। उसके बाद श्रीलंका के साथ हमने बहुत सारे एग्रीमेंट्स भी साइन कर लिए ताकि हम अपने डेवलपमेंट कोऑपरेशन को और भी ज़्यादा आगे बढ़ा सकें। तो ये बात हुई है गुजराल डॉक्ट्रिन की। जब भी भारत की फॉरेन पॉलिसी की बात आती है तो आपको गुजराल डॉक्ट्रिन के बारे में ज़रूर मैंशन करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपके नंबर तो वहीं पर बन जाएंगे। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। आप प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Telegram Channel, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जो भी नोट्स आपको चाहिए वो आपको अवेलेबल हो जाएंगे। तो ख्याल रखिए, धन्यवाद, थैंक यू।